बहुत स्वागत है आप सबका ज्योतिष जरा हटके कार्यक्रम में। मैं हूं आपके साथ आपका Astrofriend santoshsantoshi. हटकर आहा, यही आनंद आता है। विषय चुनने में भी मैं कोशिश यही करता हूं और मेरा कोई भी सब्जेक्ट, कोई भी विषय आपको कभी जिंदगी में बोर नहीं कर सकता। कार्यक्रम की प्रामाणिकता यही है कि इसमें मौलिकता का समायोजन होता है। शब्दों की पकड़ के साथ आप किसी के ज्ञान की पराकाष्ठा का आकलन सहजतापूर्वक कर सकते हैं। अरे कई मसलों पर, हालांकि हम अब किसी के बारे में चर्चा करेंगे तो बड़ा अटपटा सा लगता है, आप लोग को भी नहीं अच्छा लगता कि हम किसी और की चर्चा, लेकिन देखें हमारा आपका रिश्ता कुछ इस प्रकार का कनेक्टेड है, जुड़ा हुआ है कि हम आपकी रक्षा के निमित्त भी कोशिश करते रहते हैं। आपका समय, आपका श्रम, आपका धन बच जाए, इसलिए हम बार-बार प्रयास करते हैं कि आप बहुत सोच विचार कर किसी भी चैनल को खोलें। होता क्या है कि आप फिर हमसे प्रश्न करते हैं, फलनवा तो ये कह रहा था, ढमकवा तो ये कह रहा था। अरे भैया क्या बताएं, क्या लेना देना किसी के कहने सुनने का। और मुझे सबसे अधिक गुस्सा उसी पर आता है कि आप पैसा खर्च करके मेरे पास आते हैं जन्मांक विश्लेषण कराने के लिए, और जब मैं आपके मन वाली बात नहीं करता हूं तो आप कहते हैं फलाने तो कह रहे थे। अब कल्पना करिए कि इस पे मैं क्या रिप्लाई करूंगा, कल्पना करिए मैं क्या रिप्लाई करूं। <laughs> मतलब आपने इक्यावन सौ रुपये दिया, गाजियाबाद कार्यालय में आए, कुंडली दिखाया, पूछे शादी कब होगी, हमने कहा शादी का योग नहीं है, शादी नहीं होगी। अब आपके मन की बात तो हुई नहीं, क्योंकि आप तो सोच के आए थे कि हो जाएगी। तब आपके वाक्य जो होते हैं वो मेरे घर के बगल में एक पंडित जी हैं, वो तो बता रहे थे कि दो हज़ार उन्नीस के लास्ट तक हो जाएगी शादी। एक और आते हैं वो टीवी पर, उनका यूट्यूब चैनल है फला नाम के, वो तो कह रहे थे कि इतने लाख रुपए का पूजा करवा लो और फिर देखो तुरंत सगाई हो जाएगी। इसलिए मैं कह रहा हूं क्योंकि कल एक माताजी को मैंने वापस कर दिया पूरी फीस दे करके।
और उनके आने जाने का जो किराया दिया था वो भी दे दिया। मैंने कुंडली ही नहीं देखा। मित्रों, मेरे पास यदि आप जन्मांक विश्लेषण कर, कराने के लिए आएँ तो अपने कलेजे पर पत्थर रख कर आएँ, पहली चीज। क्यों? क्योंकि हो सकता है कि मैं अपने ज्ञान और विवेक के दम पर जो मेरा शोध है उसके आधार पर कुछ भी बोल दूं, मतलब जो आपकी कुंडली में होगा। हो सकता है कि आप मेडिकल का सोच कर आएँ और मैं इंजीनियरिंग बोल दूं। हो सकता है कि आप जज सोच कर आएँ और मैं आईपीएस बोल दूं। हो सकता है कि मैं बोलूं कि आपकी गवर्नमेंट जॉब है ही नहीं। मतलब anything can be happen. Let me see the first, मुझे पहले देखने दीजिए। आप ब्लैंक होकर आइए, बिल्कुल दिमाग खाली होकर आइए, भाग्य बदलवाने के लिए ना आए। मैं पहले भी बहुत बार कहा हूं, आज भी कह रहा हूं। चलिए खैर विषय पर आते हैं। आज का विषय है कि वो योग क्या है कि किसी को किसी से सेक्सुअली अट्रैक्ट करता है। योग खतरनाक है, योग गंदा भी है, योग घिनौना है, थत छी इस टाइप का, लेकिन होता तो होता है। ऐसे लोगों से बचने की आवश्यकता स्त्री और पुरुष दोनों को है। अगर कोई स्त्री आपसे सेक्सुअली अट्रैक्ट है तो मामला लपेट में आ सकता है, और अगर पुरुष आपसे सेक्सुअली अट्रैक्ट है तो यहां पर भी मामला लपेट में आ सकता है। यह योग इतना गंदा योग होता है मित्रों कि सगे रिश्तों को भी कलंकित करने से बाज नहीं आता है। ये इतना गंदा और घिनौना योग होता है। आपको सतर्क और सावधान रहना है। मैं बाह्य लक्षण भी बता सकता हूं, लेकिन ऐसे में बाह्य लक्षण बहुतों को बहुतों से दुराव पैदा कर देंगे। एक बार हमने इसी प्रकार से चश्मे के ऊपर बोल दिया था तो बड़े लोग दाना पानी कुचरी लेकर के हमारे तरफ भागे थे, अरे कैसे कह सकते, कैसे कह सकते, कैसे कह सकते। अरे भैया मेरे मित्र, हम तो लंबा खेलते हैं ना, आप आज से क्यों जोड़ते हैं? आज आपकी उम्र बाईसवां साल है, आपकी कुंडली में योग है या हमने कुछ बाह्य लक्षण बताया लेकिन अभी तक वैसे सिम्टम्स नहीं मिले, तो क्या पता कल भी नहीं मिलेंगे। मैं तो लंबा खेल रहा हूं ना, 80 साल 90 साल तक में कभी भी हो सकता है। तो योग जो है वो है, योग के आधार पर इस प्रकार के दोष पैदा होते हैं, होंगे, आप बच नहीं सकते हैं, याद रखिएगा।
याद रखिएगा, ये सदैव याद रखिएगा, मेरे एक भी लक्षण नहीं कट सकता। ये चैलेंज है, खुला चैलेंज है, डंके की चोट पर चैलेंज है, क्योंकि मेरे लक्षण मेरे व्यक्तिगत शोध से संबंध रखते हैं। किताबी ज्ञान थोड़ी ना है, किताबी ज्ञान थोड़ी ना है कि किसी ने लिख दिया हमने बक दिया है, यही तो है किताबों में, फलनवा ने लिख दिया और हमने बक दिया। अच्छा, लीक छोड़ तीनों चले सायर सिंह सपूत। ज्योतिष वो है जो अपनी मौलिकता को कुछ रखे। तो ये गंदे योग के विषय में आज का चर्चा परिचर्चा चल रहा है। हो सकता है कुछ लोगों का मेरा ये बीच बीच में छेपक या प्रसंग ना भाता हो, वो लोग वीडियो को आगे बढ़ा सकते हैं। हम ऐसे ही हैं, हम तो अपनी रौ में बहते हैं। जो हमें मोहब्बत करेगा वो हमारे इस अदा से भी मोहब्बत करेगा, है कि नहीं? तो इस योग में सगे रिश्ते भी कलंकित होते हमने पाए हैं। सगे चाचा, सगे मामा, सगे मामा का लड़का, सगा फुफ्फा, सगा बुआ, सगा जीजा, सगा भाई, सगी साली, सगी सरहज, सगा सगी बहन, सगी सब कुछ। हमने हर तरह के रिश्तों पर यह शोध किया है और मेरे पास है केस, मेरे पास है योग है कुंडली में पंचम, अष्टम और द्वादश का संबंध। बोलो सियावर रामचंद्र की जय। पंचम, अष्टम, द्वादश, इन तीन घरों के स्वामी पंचम, अष्टम, द्वादश, इन तीन घरों के स्वामी राहु मंगल के साथ षष्ठेश से संबंध बनाएँ, ऐसी पुरुष, ऐसा पुरुष, ऐसी महिला विश्वास पात्र नहीं होते। ऐसे लोग किसी से स्नेह प्यार जैसा शब्द आप भूल जाइए, कर ही नहीं सकते हैं। ऐसे लोगों के साथ सिर्फ सेक्सुअली अट्रैक्शन होता है, ये ठीक नहीं होता है। ऐसे लोगों से सावधान रहना चाहिए, दूरी बनाकर रखनी चाहिए, क्योंकि ऐसे लोग कभी भी आपका मान मर्दन कर सकते हैं, आपके साथ गलत हरकत कर सकते हैं। ऐसे लोग ही रेपिस्ट भी हो सकते हैं, बलपूर्वक किसी के शरीर को प्राप्त कर सकते हैं। स्त्री के द्वारा भी पुरुष का मान मर्दन होता है, पुरुष भी रेप का शिकार हो सकता है। अगर यह योग किसी महिला के जन्मांक में है तो मैंने दोनों को आगाह किया है, दोनों को मैंने सावधान किया है, दोनों के लिए मैंने सलाह दिया है।
उपाय भी बता देते हैं, ऐसे लोग ज़्यादा से ज़्यादा गायत्री मंत्र का जाप करें, गौ की सेवा करें। स्त्रिया समस्ताः तव देवी रूपा, समस्त स्त्रियों को देवी के रूप में देखें। पुरुषाः समस्ताः तव देव रूपा, पुरुषों को देव के रूप में देखें। रिश्तों का सम्मान करें और जितना हो सके मन को शांत रखने का प्रयास करें। पत्थर सत्यानाश करते हैं, पत्थर निकाल कर फेंक दीजिएगा और कहीं से भी नॉनवेज मत छूइएगा, not even egg. Love you all, take care, keep smiling, हंसते रहें, हंसाते रहें।